C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरप्रस्तुत है कक्षा पांच की पाट्टे पुस्तक हमारे आसपास का 21 पाट किसकी जलक, किसकी चाप प्रिष्ट 192 आच्छी, च्छी आशिमा खिड़की के पास बैठी पड़ रही थी, बहुत तेज हवा चल रही थी, धूल भी उड़ रही थी, अचानक आशिमा को जोर से छीक आए, आँची आशिमा की मा और पिताजी, दोनों रसोई घर में सबजी छान रहे थे, मा ने कहा, देखा, छीकती है तो बिलकुल आप की तरह, अगर आप यहां ना होते, तो मैं समझती कि आप नहीं छीका है तालिका में लिखो, आशिमा की छीक जैसी, क्या तुम्हारी भी कुछ खास पहचान है, जो तुम्हारे परिवार के किसी सदस्य से मिलती है क्या और किस से तालिका बनाओ जिसमें दो कॉलम हो एक कॉलम में लिखो तुम्हारी खास पहचान और उसके आगे दूसरे कॉलम में लिखो किस से मिलती है प्रिष्ट 193 बताओ तुम्हारे परिवार के किसी सदस्य से तुम्हारा चेहरा या कुछ और मिलता है क्या-क्या? इसके बारे में तुम्हें किसी ने बताया या खुद ही पता चला? जब लोग तुम्हारे तुलना तुम्हारे परिवार के सदस्य से करते हैं तो तुम्हें कैसा लगता है? और क्यों? तुम्हारे घर में सबसे उचा कौन हसता है उसकी हसी की नकल करके दिखाओ किसकी मौसी कौन नीली मा स्कूल की छुट्टियों में अपनी नानी के घर गई थी उसने किसी को आते देखा और अंदर जाकर मा से कहा अम्मा देखो तुमसे मिलने कोई मौसी आई है माने बाहर आकर देखा और कहा अरे पगली ये तुम्हारी मौसी नहीं तुम्हारी बेहन है ये तो तुम्हारी सबसे बड़ी नानी के बेटे जगदीश की बेटी किरन है असल में तो तुम इनके प्यारे से छुटकू समीर की मौसी हो निली मा की बड़ी नानी से लेकर छोटे समीर तक के नामों की सूची बनाओ निली मा का किस से क्या रिष्टा है? लिखो पता करो क्या तुम्हारे परिवार में भी अलग-अलग उम्र के भाई बहन या मामा भांजे जैसे रिष्टे हैं? घर के बड़ों से पूछो पिष्ट 194 कैसे जुड़े हैं हम सब? यहां एक चित्र में दो तितलियां दिखाई दे रही हैं एक बड़ी तितली एक छोटी तितली दोनों आपस में बाते कर रही हैं बड़ी तितली छोटी तितली से कह रही है तुम्हारी दादी की चचेरी बहन की जो दूसरे नंबर की बिठिया है तुम बिल्कुल उसके जैसी दिखती हो नीलीमा छोटे समीर से खेलने लगी इतने में मा ने कहा किरन देखो मेरी नीलीमा के बाल बिल्कुल तुम्हारे बालों जैसे हैं घने, काले और गुंगराले शुक्र है मेरे बालों की तरह सीधे, भूरे और बेजा नहीं है नीलीमा की नानी हसकर बोली हाँ हैरानी की बात है जैसे हम बहनों के घने गुंगराले बाल थे अब वैसे ही हमारी दूसरी पीड़ी के बच्चों के हैं सब की बातें सुनकर नीलीमा ने सोचा कहने को तो हम दूर के रिष्टेदार हैं मगर आपस में कितने जुड़े हैं हम सब पता करो और लिखो नीलीमा के बाल उसकी नानी की तरह गुंगराले हैं तुम अपनी किसी बहन, भाई, चाहे ममेरा भाई, चचेरी बहन की कोई पहचान देखो जैसे आखों का रंग, गालों में गड़ा जिसे दिम्पल कहते हैं, कद, पतली या मूटी नाक, आवाज बताओ कि यह पहचान यानि गुण उसकी मा के परिवार से आई होगी या उसके पिता की तरफ से एक तालिका बनाओ अपनी कौपी में और इस तरह से भरो, जैसे यहां हम नीली मा का उधारन देकर समझा रहे हैं आप तालिका में चार कॉलम बनाओ पहला कॉलम नीली मा खास पहचान घुंगराले बाल दूसरा कॉलम किस से मिलती जुलती है उसकी नानी से तीसरा कॉलम मा की तरफ से उसमें राइट का निशान पिता की तरफ से उसमें गलत का निशान इसी तरह से आप भी अपने भाई बेहनों की तालिका बनाएं क्या तुमने अपने या किसी और के परिवार में बहुत छोटे बच्चे को देखा है? बच्चे की आँखें, नाक, रंग, बाल या उंगलियां परिवार वालों में से किसे मिलती जुलती हैं? उनके नाम लिखो, प्रिष्ट 195, नीलीमा के बाल अपनी नानी जैसे घने, काले और घुंगराले हैं, नीलीमा की मा के बाल सीधे, भूरे और बेजान हैं, तुम्हारे बाल कैसे हैं? मोटे या पतले, चिकने या रूखे? तुम्हारे बालों का रंग क्या है? अपने बालों का नाप लो और लिखो क्या तुम्हारे बाल तुम्हारे परिवार में से किसी से मिलते जुलते हैं? किस से? तुम्हारे परिवार में सबसे लंबे बाल किसके हैं? तुम ऐसे कितने लोगों को जानते हो जिनके बाल एक मीटर से लंबे हैं? क्या लंबे बाल होना उनके परिवार की पहचान है? सिर से पाउं तक का नाप लो और लिखो. सोचो, जब तुम बड़े होंगे, तब तुम्हारी लंबाई कितनी होगी और किसके जैसी होगी? अपने घर के लोगों की लंबाई नापो और तालिका बनाओ. यहां दो चित्र दिये हैं. पहले चित्र में, एक बच्चा दादा जी के बाल नापना चाहता है, लेकिन दादा जी के तो बाल ही नहीं, बस पीछे की तरफ थोड़े से बाल हैं. बच्चा कह रहा है, दादा जी के बाल नापना आसान नहीं है. दूसरे चित्र में एक दादी को दिखाया गया है जिनकी कमर जुग गई है और वो लकडी के सहारे जुग कर खड़ी है और बच्ची उनके सिड से उपर आ रही है जो बाल नापने की कोशिश कर रही है नानी कहती है भई मैं पहले ज्यादा लंबी थी प्रिष्ट 196 यह कैसा आईना यहां एक चित्र दिया गया है जिसमें दो लड़किया है ऐसा लगता है कि एक लड़की आईने में अपना चेहरा देख रही है क्योंकि शकल बिल्कुल एक जैसी है क्या सरोजा आईने के सामने खड़ी है जी नहीं उसके सामने आईना नहीं उसकी जुड़वा है चकरा गए न जब कभी वे दोनों मिलती हैं तो उनके मामा जी भी गरबड़ा जाते हैं कभी सरोजा को डांट पड़ जाती सुवासनी की शैतानी की कभी सुवासनी खुद अपने मामा को कहती कि सुवासनी बाहर गई है आज कल उनके मामा समझ लेते हैं कहते हैं मराठी में गागर दिखाओ ये क्या तरीका हुआ उनके बारे में पढ़ो तो समझ जाओगे दोनों बहने दो हफ़ते की ही थी जब सरोजा की चाची ने उसको गोद ले लिया था और अपने साथ पुणन ले गई थी चाची की घर में सभी को संगीत का बेहद शौक है सुभा की शुरूआत ही संगीत से होती है सरोजा को बहुत से गीत और गाने आते हैं दोनों भाशाओं में मराठी और तमिल उसके घर पर सब लोग तमिल बोलते हैं और स्कूल में ज्यादतर बच्चे मराठी सुभासनी चिन्नई में अपने पिता की साथ रहती है उनके पिता कराटे के कोच हैं तीन साल की उम्र से ही सुवासनी बाकी बच्चों के साथ कराटे करने लगी। चुट्टी के दिन दोनों बाब बेटी सुभा से ही अभ्यास करने लग जाते हैं। देखने में दोनों बहने एक जैसी हैं पर उनकी पहचान फिर भी काफी अलग है। अब तुम समझे उनके मामा ने उनकी पहचान का तरीका कैसे ढूंडा। चर्चा करो सरोजा और सुवासनी में क्या गुण, क्या बातें मिलती जुलती हैं और क्या अलग हैं। क्या तुम किसी जुड़मा को जानते हो। उनमें क्या एक जैसा है और क्या अलग। क्या तुम ऐसे जुड़वा को जानते हो जो एक जैसे नहीं दिखते? सरोजा और सूवासनी दिखते तो एक जैसे हैं, पर इनमें कई बाते अलग-अलग हैं. जैसे सरोजा को दो भाषाएं आती हैं. अगर सुवासनी के घर पर दो भाशा बोलते तो वह भी दोरों भाशा बोलना सीख सकती थी बहुत सी चीजें जैसे बुनाई, भाशा, संगीत या पढ़ने का शौक हम असानी से पा लेते हैं जब हमें उसका माहौल मिलता है प्रिष्ट 197 परिवार से मिला अपनी क्लास में यह मज़िदार सर्वे करो कितने बच्चे यह कर पाते हैं? लिखो एक, जीब को तालू की तरफ मोडो, बिना दातों से चुए दो, जीब को किनारे से उठा कर एक लंबे रोल की तरह बनाओ तीन, पैरों की सारी उंगलियों को खोलो बाकी उंगलियों को हिलाए बिना छोटी उंगली हिलाओ चार, हाथ के अंगूठे को अपनी कलाई से लगाओ पांच, हाथ के बीच वाली उंगलियों का वी बनाओ दोनों उंगलियां इधर उधर करके छे, बिना चुए, बहारी कान हिलाओ जो बच्चे ये कर पाए, वे अपने परिवार वालों से भी ऐसा ही करने को कहें क्यों? कितने बच्चों को ये बातें उनके परिवार से मिली हैं? क्या माबाप से नहीं मिला? सत्ती कुछ ही महिने की थी, जब उसकी एक टांग में पोलियो हो गया इतने वर्षों में उसने कभी भी अपनी इस दिक्कत को अपने काम के आड़े नहीं आने दिया है दूर दूर तक पैदल जाना और कई मन्जिल सीड़ियां चड़ना उसके काम का हिस्सा रहा है अब जब उसकी शादी हुई, तो लोग उसे बच्चा पैदा ना करने की सला दे रहे है उसे खुद भी डर है कि कहीं उसके बच्चे को भी पोलियो ना हो जाए फिर उसने डॉक्टर से सला ले यहाँ एक चित्र दिया गया है जिसमें डॉक्टर सत्ती से कहते है नहीं नहीं, तुम परिशान मत हो, मा या बाप को पोलियो है तो ऐसा नहीं है कि बच्चे को भी होगा प्रिष्ट एक सो अठानवे क्या तुमने कहीं पोलियो के बारे में पढ़ा या देखा है? क्या तुमने पोलियों की दवाई पिलाने के बारे में कोई ख़वर पढ़ी है क्या तुम किसी ऐसे व्यक्ति को जानते हो जिसे पोलियों है मटर के प्रयोग चिकने या खुर्दुरे औस्टेलिया में रहने वाले ग्रगोर मेंडल का जन्म सन 1822 में एक गरीब किसान परिवार में हुआ था उन्हें पढ़ाई का बहुत चौक था पर परीक्षा के नाम से ही पसीने चूटते थे क्या तुम्हारा भी कुछ ऐसा ही हाल है युनिवर्सिटी की पढ़ाई के पैसे ना होने के कारण उन्होंने एक मठ में रहकर मंग यानि मुनी बनने का सोचा ताकि वही से उन्हें आगे पढ़ने का मौका भी मिल सके जो मिला भी पर विज्ञान शिक्षक की पक्की नौकरी के लिए उन्हें फिर एक परिक्षा देनी पड़ी उफ गवराहट के मारे वे परिक्षा से भाग जाते और फेल होते रहे खैर उन्होंने विज्ञान के प्रयोग करना नहीं छोड़ा साथ साल तक मठ के बगीचे में 28,000 पौदों पर बारीकी से प्रयोग किये धेरों आकड़े इकठे किये और एक नई बात खोज निकाली ऐसी बात जो उस समय के विज्ञानिकों को समझ ही नहीं आई थी मेंडल के मनने के कई साल बाद ही वे समझ पाए थे जब कुछ और लोगों ने ये प्रयोग किये और पाया कि मेंडल ने इस पर पहले ही लेख लिखा था मेंडल ने पौधों में क्या पाया था? उन्होंने पाया कि मटर के पौधों में कुछ ऐसे गुण होते हैं जो जोडियों में आते हैं जैसे बीज का चिकना या खुर्दुरा होना, पीला या हरा होना और पौधे के तने का लंबा या नाटा होना पर चिकने बीज वाले और खुर्दुरे बीज वाले पौधों के बच्चे भी यानि अगली पीड़ी के पौधों में भी बीज या तो चिकने या खुर्दुरे ह ऐसा नहीं होता कि एक बीज थोड़ा चिकना और थोड़ा खुरदुरा बन जाए इसी तरह रंग के गुण में अगली पीड़ी के पौधों के बीज या तो पीले होते हैं या हरे पीला और हरा गुण मिलकर कोई नए रंग का बीज नहीं बनाते यही नहीं मेंडल ने तो यह भी बताया कि मटर की अगली पीड़ी के पौधों में ज्यादा पीले बीज वाले ही होंगे इसी तरह उन्होंने बताया कि अगली पीड़ी में चिकने बीज ज्यादा होंगे प्रिष्ट 199 कुछ परिवार से, कुछ हालात से विभा दूर से ही जान जाती है कि उसके नाना आ रहे हैं उनके ठहाके की आवाज सुनकर नाना जोर से बोलते हैं उचा भी सुनने लगे हैं तुम्हारे घर में कोई जोर-जोर से बात करने वाले हैं क्या उनकी ऐसी आदत है या वे उचा सुनते भी हैं क्या तुम किसी समय या किसी के सामने बिल्कुल जोड से नहीं बोलते? कब और किसके सामने? और क्यूं? और कब जोड से बोलते हो? कुछ लोग सुनने के लिए कान पर मशीन लगाते हैं कुछ लोग छड़ी या चश्मे की मदद लेते हैं क्या तुम ऐसे किसी व्यक्ति को जानते हो? किसी ऐसे व्यक्ति से बात करो जो उचा सुनता हो पता करो क्या वह बच्पन से ही उचा सुनता है? कब से उचा सुनने लग उन्हें क्या-क्या कठिनाईयां आती हैं। हमने देखा कि हमारे कुछ ऐसी पहचान यानि गुण होते हैं जो हमें परिवार से मिलते हैं। कई हुनर और कई बातें हम अपने माहौल से लेते हैं। पर कभी कोई बीमारी या ज्यादा उम्र की वज़े से भी हम में कुछ बदलावाते हैं। यह सब मिलकर ही हमारी पहचान बनती है। हम क्या समझे। तुम्हें क्या लगता है तुम्हारी कौन-कौन सी ऐसी पहचान है जो तुम्हें मा की तरफ से मिली है। किस की जलक, किस की चाप, अभी आप सुन रहे थे, कक्षा 5 की पाठे पुस्तक, हमारे आसपास का 21 पाठ, प्रस्तुती, C I E T, N C E R T, नई दिल्ली, भारत